हेलो फ्रेंड्स, Master ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैंने बनाई है एकदम बढ़िया सी रेसिपी जो कि है स्ट्रीट फूड और हर किसी को खाना पसंद होता है। ये खा लो तो फिर बहुत बढ़िया सा पेट भर जाता है और सेटिस्फैक्शन मिलता है। तो यहाँ मैंने बनाया है अमृतसरी मटर और कुलचे। तो फटाफट से हम पहले कुलचे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच चीनी और उसमें डाल दिया है दो से तीन चम्मच पानी और साथ में एक चम्मच यीस्ट डाल करके, जिसे हम खमीर कहते हैं, इसको मैंने पंद्रह से बीस मिनट के लिए फर्मेंट होने के लिए छोड़ दिया था। तो ये देखिए बहुत अच्छे से हमारा खमीर फर्मेंट हो चुका है और अब हम इसमें डालेंगे मैदा। तो आपको जितना डो लगाना है उतना मैदा आप ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे तीन से चार चम्मच ऑयल। ये मैंने रिफाइन ऑयल लिया है और इसको बहुत ही अच्छे से हमको इसमें मिक्स कर लेना है। सारा खमीर और ऑयल बहुत अच्छे से मैदे में मिक्स हो जाना चाहिए। हमको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि हमको इसको खस्ता कचौड़ी टाइप का मैदा हमको नहीं चाहिए, हमको सिंपल डो चाहिए जो कि थोड़ा सेमी सॉफ्ट रहेगा, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं रहेगा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं रहेगा। और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा थोड़ा करके पानी और फटाफट से आपको हल्के हाथों से इसका बढ़िया सा एक सॉफ्ट सा डो लगा लेना है, क्योंकि जो कुलचा जो बेस होता है ना, इस ये पूरा डिपेंड करता है इसके डो पे कि आपने डो कैसा लगाया। तो इस डो को हम बना लेंगे फटाफट से और इसको हम रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट तक ढक करके। तब तक हम आगे मटर की तैयारी कर लेंगे। तो ये हमारा डो ऑलमोस्ट रेडी है और अब आ गई मटर की बारी। तो यहाँ मैंने ले लिए थे हरे वाले मटर, जिसको मैंने रात भर फूलने के लिए छोड़ दिया था और सुबह में मैंने इसको बॉईल कर लिया नमक, हल्दी और थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल करके। फिर मैंने इसमें डाल दी तीन से चार एकदम बारीक कटे हुए प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और धनिया पत्ती। साथ में मैंने यहाँ पे डाल दिया है नमक। नमक हमने पहले भी डाला है तो ध्यान से डालेंगे और साथ में डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला। आपको चाट मसाला भर भर के डालना है एंड साथ में डाल देंगे हम यहाँ पे जीरा पाउडर एंड जलजीरा और आपको इसमें चाट मसाला भी डालना है एंड काला नमक भी डालना है। साथ में हम यहाँ पे थोड़ी सी काली मिर्च भी यूज़ करेंगे और इसमें हमने डाला है नींबू का रस। तो एक नींबू का रस मैंने पूरा यूज़ किया था क्योंकि मैंने बहुत सारे मटर बनाए थे। और इसके साथ हमको यहाँ पे यूज़ करना है गरम मसाले का पाउडर और साथ में हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं बहुत ही अच्छी सी एकदम फ्लेवर्ड चटनी जो कि पहले से मेरे पास थी, green chutney ready to eat वाली। आप ऐसे घर में बना के भी चटनी यूज़ कर सकते हैं और साथ में इमली की चटनी भी मैंने डाली है बहुत सारी। तो इस तरीके से आप इसको मिक्स करें और आप इसको चलाने के बाद बीच-बीच में टेस्ट करके देखें कि आपको जितना खट्टापन तीखापन चाहिए वो आया कि नहीं टेस्ट, और उसके अकॉर्डिंग आप मसालों को ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने बहुत सारे मसाले डाल दिए हैं। अब हम इसमें एक हल्का छोटा सा तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है सरसों का तेल और उसमें डाल दिया मैंने बटर। बटर हमने ऑयल इसलिए डाला था कि बटर हमारा जले नहीं। और फिर हम उसमें डाल देंगे जीरा एंड प्याज, टमाटर और हरी मिर्च। और यहाँ हमने डाला है थोड़ा सा नमक क्योंकि हमारे मटर में थोड़े से नमक थे कम। और फटाफट से डाल देंगे हम यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर। और आपको इसको बढ़िया से चलाते रहना है और कुछ और मसाले बिल्कुल नहीं डालने हैं और आपको सारे मटर इसमें मिक्स कर देने हैं। तो ये हमारा एकदम बढ़िया से मुँह में स्वाद लाने वाला मटर तैयार है। इस तरीके का मटर मैंने घर में पहली बार बनाया था तो मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ। अब तो मुझे लग रहा है कि मैं इसी तरीके से सारे मटर, छोले, चने सब ऐसे ही बनाने वाली हूँ। तो ये रेसिपी पसंद आए ना तो आप ज़रूरी नहीं है कि इसको कुलचों के साथ ही खाओ, इसको रोटी के साथ खाओ, चावल के साथ खाओ, जिसके साथ खाना हो खाओ। तो ये हमारे मटर तैयार हो चुके हैं। तो चलिए फटाफट से हम यहाँ पे अपने गर्मा गर्म कुलचे सेक लेते हैं। तो इसके लिए मैंने रोटी जैसा एक डो ले लिया और इसको हमने बेल लिया है। तो आपको बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। तो इस तरीके से आप इसको बेल लेंगे। ये देखिए मैंने बेल लिया और इसके ऊपर लगा दी है हमने कलौंजी। कलौंजी ना भी हो तो कोई बात नहीं, आप उसको स्किप कर सकते हैं, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। एंड साथ में डाल दिया इसके ऊपर धनिया पत्ती लगा करके और एक बेलन चला दिया है। और अब हम इसको यहाँ पे पका लेंगे तवे पे। हम नान जब बनाते हैं तो हम नॉन स्टिक बिल्कुल यूज़ नहीं करते, लेकिन मैंने यहाँ पे बनाया है कुलचा, तो यहाँ मैंने नॉन स्टिक पैन यूज़ किया है क्योंकि हम इसमें आराम से इसको ढक के पकाएंगे और हमको इसको गैस पे नहीं पकाना है इसको, क्योंकि नान में हमको पलट के पकाना होता है, बट इसमें हमको सीधे सिंपल इसी पे पकाना है। तो ये मेरा एकदम बढ़िया वाला सॉफ्ट वाला कुलचा तैयार है। तो इस तरीके के कुलचे बनाएं, अपने बच्चों को खिलाएं और ये बहुत हेल्दी, मैदा ही है लेकिन ये बहुत हेल्दी हो गया क्योंकि इसको आपने घर पे बनाया है। तो अच्छे हाथों से बनाएं और अच्छे मसाले यूज़ करके बनाएं और बच्चों को खिलाएं और बाहर का खाना बिल्कुल अवॉइड करें। तो अब स्ट्रीट फूड के लिए बाहर जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, बच्चों को रोज़ नए नए डिश खिलाएं। और पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना। और यहाँ मैंने पाव भी डाले हैं क्योंकि ये कुलचे ना, कुल, ये सॉरी ये मटर ना पाव के साथ भी बहुत अच्छा टेस्ट दे रहे थे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।